हेलो एवर्यमन वेलकम बैक तो माइ चैनल तो आज हम स्प्राउटस बनाएंगे मूं के उससे हम उसकी मूंचाट बनाएंगे और उससे हम मतकी बनाना देखेंगे तो सबसे पहले हम मूं से स्प्राउट्स बनाने के लिए मैंने आधा कप मूं लिया हुआ है दो लोगों के हिसाब से और इसमें मैंने दो कप लिकवाम वाटर डाला हुआ है इसको बंद करके 4 गंटे के लिए 4-5 गंटे के लिए सोख होने दे मैंने 4-5 गंटे सोख होने के ब कि अच्छे कपड़े में निकालने के बाद अब हम इसको कपड़े को कपड़े से पानी निकाल देंगे और थोड़ा गीला कपड़ा रखा हुआ इसको निकला रहन देंगे देखिए बस आपकुछ इस तरह से स्प्राउट्स बनेंगे तो यह देखिए मैंने कपड़े में से पानी निकाल दिया है अब आप उसको ओवरनाइट सोक करना है आप उसको 12 गंटे सोक करने के बाद जब आप कपड़ा खोलेंगे तो आपको इस तरह के से स्प्राउट्स मिलेंगे और आपको उसको गरम जगह पर रखना है अगर उसमें छोटे-छोटे स्प्राउट्स निकलते हैं तो आप उसको 6-7 गंटे के लिए और बंग करके रख दे अब हम इससे बनाने जा रहे हैं मूंकी चाट तो मूंकी चाट बनाने के लिए मैंने टमाटर प्याज थोड़ा सा कटा हरा धनिया और कक्री काटी हुई है अगर इसमें और वेजीटेबल से एड़ करना है तो आप और वेजीटेबल से एड़ कर सकते हैं सबसे पहले थोड़े से स्प्राउट्स ले लिए हमने स्प्राउट्स लेने के बाद इसमें हम कटा हुआ प्याज डालेंगे थोड़ा सा कटी हुई ककडी थोड़ी से आपको आप इसमें गाजर भी डाल सकते हैं अगर आपको और कोई वेजिटेबल पसंद तो आप इसमें एड़ कर सकते हैं और इसमें मैं थोड़ा सा चाट मसाला और नमक मैंने एक इसमें मिक्स करके रखा हुआ है तो मैंने थोड़ा सा चाट मसाला डाला हुआ है और अगर आपको इसमें थोड़ा सा चाट मसाला डाला हुआ है और अगर आपको इसमें थोड़ा सा करना है तो आप कर सकते हैं लैमन अब इसके बाद हम बनाएंगे महरास्ट की फेमिस डिश मठ की और अगर आपके घर पर कोई सब्जी नहीं हो तब भी आप इसको बना सकते हैं तो इसके लिए मैंने एक पैन में थोड़ा सा ओई लिया है और मैंने थोड़ा सा जीरा डाल दिया है जीरे को थोड़ा होने देंगे थोड़ी सी मैंने यहां पर राई डाल दिया राई को थोड़ा अच्छे से होने देंगे यह देखिए और बस जब राई और जीरा अच्छे से हो जाए इसके बाद आप हमने इसमें प्याज टाल दिया है प्याज और थोड़ा सा यह लसून छोटा-छोटा मैंने बारिक काट करके रखा हुआ है इसको आप अच्छे से मिक्स कर लीजिए और अगर आपको इसमें हरी मिर्ष टालनी है तो मैंने हरी मिर्ष काट करके रखे हुई है अगर आपको लाल मिर्श डालने है तो आप लाल मिर्श डाल सकते हैं मैंने थोड़ा सा धन्या पाउडर डाला धन्या पाउडर डालने के बाद इसमें आप मैं तमाटर डाल रही हूं बस आप अप्टमाटर को अच्छे से मिक्स कर दीजीए भी टमाटर को अच्छे से मिक्स करने के बाद आप इसमें थोड़ा सा अब नमक आड़ कर दीजिए यहाँ पर देखिए मैंने नमक काड़ किया है और थोड़ा सा अब आप इसको अच्छे से चला दीजिए आपको इसको तीन से चार मिनिट अच्छे से चलाना है इसमें आप टमाटर डालने के बाद मैंने इसमें नमक एक किया हुआ है तेस्ट के अकॉर्जिंग अगर आपके यहां पर कोई सब्जी नहीं है तो आपके लिए बहुत अच्छा अप्शन है आप अगर ऐसे स्प्राउट्स बना के रखेंगे तो आप उसकी सब्जी बना सकते है इसको आप पराठे के साथ खाईए यह बहुत टेस्टी लगती है अबस टमाटर को पकने के लि पानी छोड़ देंगे और अब आप इसको देखे थोड़ा सा पका लीजिए और तमाटर को अच्छे से मैश कर लीजिए तमाटर को आप अच्छे से मैश करने के बाद आप इसमें थोड़ा सा गरम मसाला भी आइट कर सकते हैं अगर आपको गरम मसाले कटेंगे तो आपको तेस्ट पसंद है तो और बस हमारे टमाटर अच्छे से हो गए है अब इसमें जो स्प्राउट से उसको डालेंगे बस इसको आप अच्छे से चला दीजिए इसको बहुत हलकी हातों से चलाईए अगर आप ज्यादा तेज चलाएंगे तो इसके जो स्प्राउट्स निकले हुए है वो टूट जाएंगे बस आपको इसको दीरे दीरे चलाना है आप इसको सूखा भी खा सकते हैं और पानी डालकर भी आप इसकी ग्रेवी टाइप बना सकते हैं सूखी भी पराटे के साथ अच्छे लगती है आप पूरी के साथ खा सकते हैं ग्रेवी वाली आप सबजी बनाएंगे तो आप चाव पानी वाली बनाते हैं उसको मिस्सल पाव के साथ खाया जाता है बस आपको इसको थोड़े दे धक करके रखना है और लगबग 3-4 मिनिट होने के बाद आप देखिए हमारी एक दब सब्जी बन करके रेडी है थोड़ा सा जो भी टमाटर खड़े खड़ा है उनको आप अच् और बस हमारी मटकी बन करके तयार है और बस अब आप इसको निकाल लेजिए बावल में और इसको धनिया से गार्णिश करके सर्व कीजिए तो हमने इस प्राउट से ब्रेकफास्ट भी बना लिया लंच भी बना लिया हम स्प्राउट से तीन चीज़े बना सकते हैं एजी ली तो अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो मेरा चैनल लाइक शेर सब्सक्राइब करना ना भूलिए मिलते हैं नेक्स टेक अच्छे से व्लोग के साथ अब अफसता के लिए बाबाय टेक केर स्टे सेफ़